हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हाल ही में भारत में जी ट्वेंटी की मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई है, जहां प्रधानमंत्री मोदी जी ने 9 सितंबर को जी ट्वेंटी के मंच पर Global Biofuel Alliance को लॉन्च किया है, जो कि इंडिया की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी का एक की इनिशिएटिव है। ये अलायंस इंटरनेशनल कोऑपरेशन को इंटेंसिफाई करेगी और बायोफ्यूल के sustainable यूज़ को भी प्रमोट करेगी। आइए जानते हैं कि biofuels क्या होते हैं। बायोफ्यूल एक तरह का फ्यूल है जो कि थोड़े समय में बायोमास से बनता है। ये एग्रीकल्चर वेस्ट, प्लांट वेस्ट और डोमेस्टिक वेस्ट से तैयार किया जा सकता है। इसकी क्लाइमेट चेंज मिटिगेशन पोटेंशियल बहुत ही अच्छी है और इसका यूज़ ट्रांसपोर्टेशन पर्पस के लिए किया जाता है। इसका use heat and electricity produce करने के लिए भी किया जा सकता है। बायोफ्यूल रिन्यूएबल रिसोर्सेस हैं जो कि मेनली दो तरह के होते हैं। पहला बायो इथेनॉल एंड दूसरा बायोडीजल। यूएस वर्ल्ड में बायो इथेनॉल का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, वहीं पर यूरोपियन यूनियन बायोडीजल का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है।